Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelfth. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको CBSE बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी सॉल्व कराए जाते हैं। ई बुक्स एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमित कौर एंड मैं हूँ आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे Chapter 9, जिसका नाम क्या है, perimeter and area. उसका कौन सा topic, area of a triangle. अब ट्राइंगल का एरिया हम कैसे निकालते हैं वो हम इस टॉपिक में जानेंगे, ठीक है। साथ में इसमें क्या दे के रखा होगा, area of a triangle निकालने का फॉर्मूला भी दे के रखा होगा, ठीक है। एंड उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, NCERT Examples 1 to 6। ये जो छह एग्जाम्पल्स हैं जो कि आपके NCERT की बुक में देके रखे हुए हैं, वो भी हम क्या करने वाले हैं, सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। इससे प्रीवियस वीडियो में हमने क्या देखा था, एरिया ऑफ अ पैरेललोग्राम क्या होता है एंड किसी भी पैरेललोग्राम का हम एरिया कैसे निकालते हैं एंड उसका फॉर्मूला क्या रहता है एंड हम उसे सॉल्व कैसे करते हैं, ठीक है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले क्या करना है, आपको जाके वो वाली वीडियो देखनी है एंड then फिर आना है इस टॉपिक पर, ठीक है। तो सबसे पहले area of a triangle की अगर हम बात करें तो हम ले लेते हैं पैरेललोग्राम को। सबसे पहले हम क्या ले रहे हैं, पैरेललोग्राम ले रहे हैं, ठीक है। आपको पता है ये क्या है, ये है पैरेललोग्राम, ठीक है। पता है आपको ये क्या है, ये है पैरेललोग्राम, ठीक है। अगर हम इसे ध्यान से देखें और अगर हम यहाँ पर डायगोनल खींच दें, ठीक है, हम क्या खींच रहे हैं, एक डायगोनल खींच रहे हैं, तो हमें क्या दिख रहा है, ये जो पैरेललोग्राम है ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो गया है। क्या दिख रहा है हमें, ये जो पैरेललोग्राम है वो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो चुका है। दिख रहा है क्या? बिल्कुल दिख रहा है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, ये एक ट्रायंगल बन रहा है और ये एक ट्रायंगल बन रहा है। हमें क्या मिल रहे हैं, दो ट्रायंगल मिल रहे हैं। यहाँ पे डायगोनल खींचने से हमें दो क्या मिल रहे हैं, ट्रायंगल मिल रहे हैं। एक ये ट्रायंगल हो गया एंड एक ये ट्रायंगल हो गया, ठीक है। और अगर हम इनमें से कोई भी एक ट्रायंगल उठा लें एंड हमसे बोला जाए हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें उसका एरिया फाइंड आउट करना है। ये जो शेडेड रीजन है ये हमें फाइंड आउट करना है। अगर हमसे ऐसा बोला जाए तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, हम बोल सकते हैं कि ये जो area of a triangle है, हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये जो एरिया ऑफ a triangle है वो क्या है, वो half of area of parallelogram है। पैरेललोग्राम का हाफ ही तो है एरिया ऑफ ट्राइंगल, हमें अच्छे से दिख रहा है। हम बोल सकते हैं एरिया ऑफ अ ट्राइंगल किसके इक्वल होगा, हाफ ऑफ पैरेललोग्राम के, ठीक है। Half, half of area of parallelogram बोल सकते हैं ऐसा, ठीक है। बाकी हमने क्या देखा था प्रीवियस वीडियो में, बाकी हमने प्रीवियस वीडियो में अच्छे से देखा था कि एरिया ऑफ पैरेललोग्राम क्या रहता है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम रहता है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम क्या रहता है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम रहता है base multiply by height. Area of parallelogram यहाँ पे लिखा है तो हमने उसका फॉर्मूला यहाँ पे लिख दिया है बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट, ठीक है। इतना आया समझ में। तो यहाँ पे एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या बन के आ रहा है, half multiply by base multiply by height, ठीक है। इतना आया समझ में। कैसे किया हमने, हमने सबसे पहले पैरेललोग्राम बनाया, पैरेललोग्राम को दो पार्ट्स में डिवाइड किया तो हमें दो इक्वल ट्रायंगल मिल गए, ठीक है। हमें क्या निकालना है, एक ट्रायंगल का एरिया निकालना है। तो हमें क्या पता है, ये जो एक ट्रायंगल है वो पैरेललोग्राम का क्या है, हाफ है, half of area of parallelogram है, ठीक है। आया समझ में। अगर ये पूरा एरिया है पैरेललोग्राम का तो इतना पार्ट तो उसका हाफ ही होगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, half of area of parallelogram, ठीक है। फिर यहाँ पे एरिया ऑफ पैरेललोग्राम देके रखा है तो हमने यहाँ पे क्या कर दिया, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम का फॉर्मूला लगा दिया, जो कि क्या है, बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट। तो यहाँ पे क्या हो गया, half multiply by base multiply by height. तो एरिया ऑफ अ ट्राइंगल क्या निकल के आ रहा है, half multiply by base multiply by height, ठीक है। इतना आया समझ में। सेम यही बात यहाँ पर बोली गई है। क्या बोला जा रहा है, area of a triangle is equal to half of area of parallelogram. यहाँ पर कुछ नहीं दे के रखा है, यहाँ पे किसका साइन है, मल्टीप्लिकेशन का sign. Is equal to half of base multiply by height. अब एरिया ऑफ पैरेललोग्राम का जो फॉर्मूला रहता है बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट, ये वहां पर ये लिख दिया गया है, ठीक है। बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट यहाँ पे लिख दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या देके रखा है, since area of a parallelogram is equal to base multiply by height. जैसे कि हमें पता है base multiply by height area of a parallelogram का फॉर्मूला होता है, तो यहाँ पर सेम वही देके रखा हुआ है। तो इससे हमारा फॉर्मूला क्या बन के आ रहा है, half multiply by base multiply by height, ठीक है। इतना आया समझ में आया है तो आप इसे कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन?
अब नेक्स्ट क्या देके रखा हुआ है, नेक्स्ट हमें NCERT Examples देके रखे हुए हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल क्या है, example one, one of the sides and the corresponding height of a parallelogram are 4 centimeter and 3 centimeter respectively. Find the area of the parallelogram. क्या देके रखा है, ये पैरेललोग्राम देके रखा हुआ है जिसमें बोला जा रहा है कि हाइट कितनी है, 3 सेंटीमीटर है, और एक साइड हमें क्या दे के रखी है, 4 सेंटीमीटर दे के रखी है। हमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है हमें क्या फाइंड आउट करना है, area of a parallelogram find out करना है। ठीक है, क्या फाइंड आउट करना है, एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम। ठीक है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम का क्या फॉर्मूला बताया था मैंने आपको, बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट। ठीक है, यही फॉर्मूला बताया था। अगर आप ध्यान से देखो तो आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे बेस क्या है, यहाँ पे बेस है 4 सेंटीमीटर और हाइट क्या दिख रही है, हाइट दिख रही है 3 सेंटीमीटर जो कि परपेंडिकुलर है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे बेस कितना दिख रहा है हमें, बेस, बेस हमें दिख रहा है 4 सेंटीमीटर एंड हाइट दिख रही है 3 सेंटीमीटर। तो एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम क्या हो जाएगा, base multiply by height. Base की वैल्यू क्या है 4 सेंटीमीटर और हाइट की वैल्यू क्या है 3 सेंटीमीटर। ठीक है, तो 4 3 से कितना होता है, 12 होता है एंड यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर लग जाएगा। इसका मतलब क्या है, ये जो पैरेललोग्राम हमें दिख रहा है उसका कितना एरिया निकल रहा है, 12 सेंटीमीटर स्क्वायर निकल रहा है। ठीक है, इतना आया समझ में आया है तो आप इसे कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्या देके रखा है, नेक्स्ट हमें देके रखा हुआ है एग्जाम्पल 2। एग्जाम्पल 2 हमसे क्या बोल रहा है, find the height x if the area of the parallelogram is 24 centimeter square and the base is 4 centimeter. ये आपको दिख रहा होगा पैरेललोग्राम जिसमें हाइट क्या देके रखी है x, जिसकी हमें वैल्यू नहीं पता है, x की ही वैल्यू निकालनी है, हाइट की ही वैल्यू हमें निकालनी है। और ये जो है ये क्या हो जाएगा, हमारा बेस हो जाएगा 4 सेंटीमीटर जिसपे ये परपेंडिकुलर हाइट बनी हुई है। ठीक है, आया समझ में। साथ में हमें क्या देके रखा है, एरिया ऑफ अ पैरेललोग्राम भी देके रखा हुआ है। तो सबसे पहले हम लिख देंगे given area of, area of the Area of the parallelogram कितना दे के रखा हुआ है, 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। इतना आया समझ में। साथ में हमें क्या दे के रखा हुआ है, बेस दे के रखा हुआ है, कितना है बेस, 4 सेंटीमीटर। एंड हमें निकालनी क्या है, हाइट निकालनी है, जो हमें क्या दे के रखी हुई है, एक्स दे के रखी हुई है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम वाला फॉर्मूला यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे area of a parallelogram is equal to base multiply by height, ठीक है। जिसमें हमें बेस क्या दिख रही है, बेस हमें दिख रही है 4 सेंटीमीटर एंड हाइट हमें नहीं पता है, जिसे हमने क्या माना है, जिसे हमने मान लिया है एक्स, ठीक है। एंड यहाँ पे पैरेललोग्राम, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम कितना दे के रखा है, 4 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। आया समझ में। एक्स निकालना है तो अब हम क्या करेंगे, 4 सेंटीमीटर को अपोजिट साइड ट्रांसफर कर देंगे। यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में है, अपोजिट साइड जाके डिवीजन फॉर्म में हो जाएगा, ठीक है। तो 24 centimetre square divided by 4 हो जाएगा एंड यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, कैंसिल आउट करेंगे, 4 वन ज़ा फोर एंड यहाँ पे फोर सिक्स ज़ा फोर सिक्स ज़ा कितना हो जाएगा, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है। कैंसिल आउट करने पे आंसर क्या आ रहा है, कैंसिल आउट करने पे आंसर हमारा आ रहा है यहाँ पे 6 सेंटीमीटर। तो मतलब x की वैल्यू क्या आ रही है, x की वैल्यू आ रही है 6 सेंटीमीटर। इसका मतलब क्या है, हाइट कितनी आ रही है, height of parallelogram is 6 centimetre, ठीक है। इतना आया समझ में आया है तो आप इसे कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट हमें देके रखा हुआ एग्जाम्पल थर्ड। एग्जाम्पल थर्ड हमसे क्या बोल रहा है, the two sides of the parallelogram A B C D are 6 centimetre and 4 centimetre. यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पे हमें पैरेललोग्राम दिख रहा है जिसमें दो साइड्स देके रखी है, एक साइड क्या है 6 सेंटीमीटर और एक साइड क्या देके रखी हुई है 4 सेंटीमीटर। डीसी क्या देके रखा है 6 सेंटीमीटर एंड एडी क्या देके रखा हुआ है 4 सेंटीमीटर, ठीक है। The height of the corresponding to the base CD is 3 centimetre. क्या बोला जा रहा है, ये जो हाइट है, ये जो हाइट है जो कि बेस CD पर बनी हुई है, परपेंडिकुलर बनी हुई है, वो कितनी है, 3 सेंटीमीटर है, ठीक है।
Find the area of the parallelogram. तो हमसे बोला जा रहा है कि हमें क्या फाइंड आउट करना है, area of the parallelogram find out करना है। सेकंड क्वेश्चन बोला जा रहा है the height corresponding to the base AD। साथ में बोला जा रहा है ये जो हाइट है जो कि एडी बेस के कॉरेस्पॉन्डिंग है, परपेंडिकुलर बनी हुई है, हमें उसकी वैल्यू भी फाइंड आउट करनी है। ठीक है, आया समझ में? तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, area of the parallelogram find out कर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि हमें देके क्या रखा हुआ है, गिवन क्या गिवन है, हमें देके रखा हुआ है सीडी बेस क्या देके रखा हुआ है, सीडी देके रखा हुआ है, जो कि कितना है, जो कि हमें देके रखा हुआ है सिक्स सेंटीमीटर। कितना देके रखा हुआ है, सिक्स सेंटीमीटर। उसके बाद हाइट कितनी है, हम मान लेते हैं ये क्या है, ये ई पे बनी हुई है एंड ये एफ पे बनी हुई है। ठीक है, इन पॉइंट्स को हम क्या मान लेते हैं, ई एफ। तो हाइट क्या है, बी ई, जो कि कितनी है, थ्री सेंटीमीटर। निकालना क्या है हमें, हमें निकाल लेना है एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम, जो कि क्या है, ए बी सी डी। क्या हो जाएगा, base multiply by height. Base कितना है, बेस हमें दे के रखा है सिक्स सेंटीमीटर, हाइट कितना हो जाएगा थ्री सेंटीमीटर, तो सिक्स मल्टीप्लाई बाय थ्री कितना आ जाएगा, एटीन सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, तो area of the parallelogram ABCD कितना निकल के आ रहा है, एटीन सेंटीमीटर स्क्वायर निकल के आ रहा है। ठीक है, इतना आया समझ में। अब हमें क्या निकालना है, सेकंड क्वेश्चन हमसे बोला जा रहा है the height corresponding to the base AD, मतलब ये जो हाइट दिख रही है बी एफ, जिसको एक्स दे के रखा हुआ है, उसकी हमें क्या निकालनी है, लेंथ निकालनी है, मतलब हाइट निकालनी है। ठीक है, तो अब हम कैसे निकालेंगे, सबसे पहले तो हमें क्या मिल चुका है, अब अब हमें एरिया मिल चुका है पैरेललोग्राम का, तो हम यहाँ पे डाल देंगे सेकेंड area of the parallelogram कितना है अब हमारे पास, जस्ट अभी निकाला है, क्या आंसर आया है, एटीन सेंटीमीटर स्क्वायर। फिर उसके बाद उसके बाद बेस क्या देके रखा हुआ है, base AD is equal to four centimetre. हमें क्या निकालना है, हाइट निकालना है, हाइट मतलब बी एफ निकालना है, जो कि क्या माना है हमने, एक्स माना हुआ है, ठीक है। इतना आया समझ में। इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम फॉर्मूला पुट कर देंगे, कौन सा, area of, area of the parallelogram वाला, ठीक है। क्या होता है formula, base multiply by height, ठीक है। एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम क्या आया है, 18 सेंटीमीटर स्क्वायर आया, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, 18 लिख देंगे, ठीक है। बेस कितना है, 4 सेंटीमीटर दे के रखा है, यहाँ पे 4 लिख देंगे, और हाइट एक्स दे के रखी हुई है तो यहाँ पर एक्स लिख देंगे, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हमें क्या दिख रहा है, 4 मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में है। अब हम इसे अपोजिट साइड ट्रांसफर कर देंगे, किस फॉर्म में हो जाएगा, डिवीजन फॉर्म में। तो 18 डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, एंड यहाँ पे क्या दे के रखा हुआ है, एक्स दे के रखा है। तो जब हम 18 को 4 से डिवाइड कर रहे हैं तो आंसर क्या आएगा, आंसर आ जाएगा 4 4 16, यहाँ पे 2 आ रहा है, डेसिमल लग जाएगा, यहाँ पे 0, तो 4.5 आंसर हमारा आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। आया समझ में। तो x की वैल्यू क्या आ रही है, x की वैल्यू आ रही है 4.5 सेंटीमीटर, ठीक है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है height corresponding to the base AD कितना आ रहा है, वो आ रहा है 4.5 सेंटीमीटर, ठीक है। इतना आया समझ में आया है तो आप इसे भी कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्या देके रखा हुआ है, नेक्स्ट हमें देके रखा हुआ है एग्जाम्पल 4। एग्जाम्पल 4 क्या बोल रहा है, find the area of the following triangles. हमें क्या करना है, ये जो ट्राइंगल्स देके रखे हैं इनके एरिया फाइंड करना है, ठीक है। सबसे पहला ट्राइंगल हम देख लेते हैं। सबसे पहला फिगर जिसमें हमें दिख रहा है कि क्यू आर क्या है, बेस है, जो कि कितने देके रखी हुई है, 4 सेंटीमीटर, एंड पी एस क्या है, पी एस क्या है, हाइट है, जो कि क्या देके रखी हुई है, 2 सेंटीमीटर, एंड पी क्यू आर क्या है, ट्राइंगल है, ठीक है। आया समझ में। तो यहाँ पर हम लिख देंगे first question given in triangle P Q R base is equal to Q R, जो कि कितनी दे के रखी हुई है, 4 centimetre, and height is equals to P S, जो कि दे के रखी हुई है 2 सेंटीमीटर, ठीक है। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल कितना हो जाएगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल होता है half multiply by base multiply by height.
तो हाफ मल्टीप्लाई बाय बेस कितना है, बेस 4 सेंटीमीटर, 4 यहाँ पे आ जाएगा एंड हाइट कितनी है, हाइट है 2 सेंटीमीटर, 2 यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। कैंसिल आउट हो रहा है तो कैंसिल आउट कर देंगे, 2 से 2 कैंसिल आउट यहाँ पे हो रहा है, तो हमारा आंसर क्या आएगा, हमारा आंसर यहाँ पे आ जाएगा 4 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्या आंसर आ रहा है, 4 सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा आंसर आ रहा है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है area of a triangle क्या निकल के आ रहा है, 4 सेंटीमीटर स्क्वायर निकल के आ रहा है, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्या है, सेकंड, सेकंड फिगर में हमें क्या दिख रहा है, सेकंड फिगर में भी हमें Triangle दिख रहा है, Triangle एल एम एन, ठीक है, जिसमें हमें दिख रहा है कि एम एन क्या है, बेस है जो कि क्या देके रखी हुई है 3 सेंटीमीटर एंड एल ओ क्या है, एल ओ हाइट है जो कि हमें क्या देके रखी हुई है 2 सेंटीमीटर, ठीक है। इसे हम हाइट ही बोलेंगे, भले ही ये एक्सटीरियर साइड बनी हुई है Triangle के, लेकिन इसको हम क्या मानते हैं, हाइट ही मानते हैं, ठीक है। तो ओ एल या एल ओ क्या है, हाइट है जो कि 2 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे given in Triangle L M N, क्या देके रखा हुआ है, base, base is equal to MN is equal to 3 centimeter and height is equal to OL is equal to 2 centimeter, ठीक है। इतना आया समझ में। अब उसके बाद निकालना क्या है, उसके बाद हमें निकाल लेना है area of triangle, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, half multiply by base multiply by height, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, वैल्यूज पुट कर देंगे। हाफ मल्टीप्लाई बाय बेस कितना हो जाएगा, बेस है एम एन जो कि दे के रखा हुआ है 3 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे 3 आ जाएगा। हाइट हमें दे के रखी है ओ एल जो कि कितनी है 2 सेंटीमीटर, यहाँ पे 2 आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे, 2 से 2 कैंसिल आउट हो रहा है, तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, हमारा आंसर आ रहा है 3 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका मतलब क्या है, area of a triangle क्या निकल के आ रहा है, 3 सेंटीमीटर स्क्वायर निकल के आ रहा है। मतलब हमने दोनों ही ट्राइंगल्स के क्या निकाल लिए हैं, एरिया निकाल लिए हैं, ठीक है। वो भी सिंपल सा फॉर्मूला जो अभी हमने पढ़ा था उसे पुट करके, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, समझ में आया है तो जल्दी से कर लेना है नोट डाउन।
कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्या देके रखा हुआ है, नेक्स्ट हमें देके रखा हुआ है एग्जाम्पल फाइव। एग्जाम्पल फाइव हमसे क्या बोल रहा है, find BC if the area of a triangle ABC is 36 centimetre square. हमसे बोला जा रहा है कि ये जो हमें दिख रही है बेस बीसी साइड जो कि क्या है, बेस है Triangle का, वो हमें फाइंड आउट करना है, जो कि हमें दे के रखा हुआ है एरिया Triangle का कितना है 36 सेंटीमीटर स्क्वायर, और हाइट कितनी दे के रखी है, हाइट जो कि क्या है एडी है, वो दे के रखी हुई है 3 सेंटीमीटर स्क्वायर, सॉरी 3 सेंटीमीटर, ठीक है। इतना आया समझ में। तो अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है बीसी जो कि क्या है, बेस है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिख देंगे given in triangle ABC, area of the triangle ABC is equal to कितना एरिया देके रखा है 36 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। साथ में हाइट जो कि क्या है एडी है, वो कितनी देके रखी हुई है 3 सेंटीमीटर। तो हमें फाइंड आउट क्या करना है, बेस फाइंड आउट करना है जो कि क्या है बीसी है, जिसकी वैल्यू हमें नहीं पता है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम फॉर्मूला पुट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे area of a triangle, area of a triangle ABC is equal to half multiply by base multiply by height, ठीक है। तो बेस कितना है, बेस हमें नहीं पता है, बेस बीसी है तो हम इसकी जगह बीसी लिख देंगे। हाइट कितना दे के रखा है, हाइट हमें एडी दे के रखा हुआ है जो कि कितना है 3 सेंटीमीटर, तो हाइट की जगह हमने क्या लिख दिया, एडी लिख दिया। और area of a Triangle क्या है, area of a triangle 36 centimetre square है, तो यहाँ पर हम 36 लिख देंगे। अब सॉल्व कर लेंगे, 36 is equal to half multiply by base कितना है, बेस बीसी है जो कि हमें फाइंड आउट करना है, बीसी को एज इट इज रहने देंगे। एडी कितना दे के रखा है 3 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम 3 लिख देंगे, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हमें क्या करना है, अब हमें क्या दिख रहा है, अब हमें दिख रहा है कि ये टू क्या है, डिवीजन फॉर्म में है, हम अपोजिट साइड ट्रांसफर कर देंगे तो मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में हो जाएगा, मतलब thirty six multiply by two हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बच रहा है यहाँ पे, यहाँ पे बच रहा है B C multiply by three, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हमें क्या दिख रहा है, ये जो थ्री है ये भी मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में है, अब हम अपोजिट साइड ट्रांसफर कर देंगे तो डिवीजन फॉर्म में हो जाएगा, तो thirty six multiply by two divided by three is equal to B C, ठीक है। कैंसिल आउट कर देंगे, थ्री वन ज़ा थ्री, यहाँ पे थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ट्वेल्व को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, यहाँ पे आंसर हमारा आ जाएगा ट्वेंटी फोर। ट्वेल्व टू ज़ा कितना होता है, ट्वेंटी फोर होता है, साथ में क्या लग जाएगा, सेंटीमीटर। ये क्या निकाल लिया हमने, बेस निकाल लिया जो कि क्या है बीसी। तो बीसी क्या आया है, 24 सेंटीमीटर आया है, जो कि हमें फाइंड आउट करना था, ठीक है। आया समझ में आया है तो आप इसे कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। और वीडियो अच्छी लग रही है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है एंड ज़्यादा से ज़्यादा कर देना है शेयर, ठीक है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, example six, in triangle P Q R P R is equal to eight centimetre. Triangle P Q R में पी आर कितना दे के रखा है, eight centimetre. Q R is equal to four centimetre, ये जो क्यू आर है वो कितना दे के रखा हुआ है, four centimetre. And P L is equal to five centimetre, और ये जो पी एल दिख रही है वो कितनी दे के रखी हुई है, five centimetre. Find the area of triangle P Q R. हमसे बोला जा रहा है हमें क्या करना है, ये जो पी क्यू आर ट्राइंगल है उसका हमें एरिया फाइंड आउट करना है। सेकंड हमसे बोला जा रहा है कि क्यू एम भी फाइंड आउट करना है। ये जो आपके दिख रहा है ना क्यू एम, वो भी फाइंड आउट करना है। क्यू एम हमें क्या दिख रही है, ये जो बेस है पी आर उस पर परपेंडिकुलर एक लाइन बनी हुई है, मतलब ये क्या हो जाएगी, हाइट हो जाएगी, ठीक है। इतना आया समझ में। साथ ही में अगर हम देखें ये जो पी एल है ये भी परपेंडिकुलर बनी हुई है, परपेंडिकुलर टू एल आर, ठीक है, जिसमें हमें पता है कि हाइट फाइव सेंटीमीटर है तो हम बेस किसे मान लेंगे, क्यू आर को, जो कि क्या दे के रखी हुई है, फोर सेंटीमीटर, ठीक है। आया समझ में। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, सबसे पहले तो area of a triangle P Q R निकालना है। हमें पता है ट्राइंगल का एरिया निकालते हैं तो हमें बेस भी चाहिए रहता है, हाइट भी चाहिए रहती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पी क्यू आर में बेस मान लेंगे फोर सेंटीमीटर को एंड हाइट किसको मान लेंगे, पी एल को मान लेंगे, जो कि कितनी है, फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो सबसे पहला question given in triangle P Q R, यहाँ पे बेस क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा क्यू आर जो कि कितना है, फोर सेंटीमीटर, ठीक है, और हाइट क्या हो जाएगी, हाइट भले ही एक्सटीरियर साइड बनी हुई है लेकिन ये हाइट ही है, ठीक है, आया समझ में। पी एल हाइट हो जाएगी, कितनी देके रखी हुई है, 5 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर भी 5 सेंटीमीटर लिख देंगे, ठीक है। अब क्या फाइंड आउट करना है, area of P Q R, area of, area of the triangle P Q R, formula क्या रहेगा, half multiply by base multiply by height, ठीक है। Half multiply by base, base कितना है, बेस हमें क्यू आर दे के रखा है, यहाँ पे क्यू आर लिख देंगे। हाइट क्या है, हाइट पी एल है, यहाँ पे पी एल लिख देंगे, ठीक है। अब वैल्यूज भी पुट कर देंगे, half multiply by Q R कितना दे के रखा है, 4 सेंटीमीटर, यहाँ पे 4 आ जाएगा। पी एल कितना दे के रखा है, 5 सेंटीमीटर, यहाँ पे 5 आ जाएगा। अब हम कर देंगे कैंसिल आउट, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू मल्टीप्लाई बाय फाइव करेंगे, आंसर कितना आ रहा है, आंसर आ रहा है 10। इसका मतलब क्या है, area of the triangle P Q R कितना आ रहा है, 10 सेंटीमीटर स्क्वायर। कितना आ रहा है, 10 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें एरिया भी मिल चुका है Triangle पी क्यू आर का। अब हम क्या फाइंड आउट कर लेंगे, क्यू एम फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन की बात करें तो हमें गिवन क्या है, सबसे पहले तो हमने area of triangle P Q R निकाल लिया है, वही लिख देंगे, area of the triangle P Q R कितना आया है, 10 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। फिर उसके बाद बेस क्या मान रहे हैं, अब हम बेस मान रहे हैं पी आर, ठीक है, जो कि कितनी दे के रखी है, 8 सेंटीमीटर। और हाइट क्या है, हाइट हम मान रहे हैं क्यू एम को, जो हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है, ठीक है। कैसे फाइंड आउट करेंगे, एरिया का ही फॉर्मूला यहाँ पे पुट कर देंगे, area of the triangle P Q R, formula क्या रहता है, half multiply by base multiply by height, ठीक है। यहाँ पर हम, यहाँ पर हम बेस किसे मान रहे हैं, पी आर को, एंड हाइट किसे मान रहे हैं, क्यू एम को, जिसे हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। And area of triangle P Q R कितना निकल के आया है, 10 सेंटीमीटर स्क्वायर, यहाँ पे हमने 10 लिख दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, वैल्यूज पुट कर देंगे, यहाँ पे 10 आएगा, यहाँ पे one upon two, and P R कितना है, 8 है, तो यहाँ पर हम 8 लिख देंगे, एंड क्यू एम की हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। सबसे पहले हमें 2 दिख रहा है डिवीजन फॉर्म में, हम अपोजिट साइड भेज देंगे तो 10 मल्टीप्लाई बाय 2 हो जाएगा, एंड यहाँ पे क्या बच रहा है, 8 मल्टीप्लाई बाय क्यू एम।
अब हमें क्या दिख रहा है, 8 हमें दिख रहा है मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में। अब हम अपोजिट साइड ट्रांसफर करेंगे तो किस फॉर्म में हो जाएगा, डिवीजन फॉर्म में, मतलब 10 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 8 हो जाएगा एंड यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्यू एम। ठीक है, इतना समझ में आया। अब हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई कर देना है। तो यहाँ पे टू वन ज़ा टू एंड यहाँ क्या हो जाएगा, टू फोर ज़ा एट। अगेन सिंप्लीफाई हो रहा है, टू टू ज़ा फोर एंड यहाँ पे टू फाइव ज़ा टेन। तो क्या आ रहा है, फाइव डिवाइडेड बाय टू आ रहा है आंसर। यहाँ पे क्या मिल रहा है हमें, फाइव अपॉन टू आंसर मिल रहा है। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आएगा, 2.5 सेंटीमीटर आंसर आ जाएगा। इसका मतलब क्या है, क्यू एम की वैल्यू क्या निकल के आ रही है यहाँ पे, यहाँ पे क्यू एम की वैल्यू 2.5 सेंटीमीटर निकल के आ रही है। एंड यहाँ पे एरिया कितना निकला था Triangle पी क्यू आर का, 10 सेंटीमीटर स्क्वायर निकला था। ठीक है, इतना आया समझ में आया है तो आप इसे कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? तो यहाँ पे होती है हमारी वीडियो कंप्लीट। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है एंड ज़्यादा से ज़्यादा कर देना है शेयर। ठीक है, एंड जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट एंड ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and e notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter, आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। अब इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ ये जानने के लिए करना क्या होगा, यूट्यूब चैनल पर जाके कर देना होगा Magnet Brains को subscribe. Thank you so much.